हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत जीभ का मस्सा यानी मुंह के अंदर में आपका किसी भी तरह का इन्फेक्शन क्यों न हो और आप हर तरह का उपचार ले लिए हैं और आपका बीमारी यह ठीक नहीं होता है तो आप संपर्क कर सकते हैं। जीभ के मस्सा जो होता है इसको आम भाषा में तो मस्सा बोलते हैं, लेकिन इसे डॉक्टर के परिभाषा में डिफिनीशन में यह रैनुला म्यूकोसील कहा जाता है। यह रैनुला म्यूकोसील का आप ऑपरेशन कराते हैं तो पुनः फिर से आ जाता है और बार-बार आएगा, तो इतने संकट में आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, ये दवा से ठीक हो जाता है। इसका समय पर यदि उपचार नहीं किया गया तो यह कैंसर में बदल जाता है। ज़्यादातर ये जो तंबाकू का सेवन है, ये तिरंगा गुटखा कौन-कौन लोग प्रयोग करते हैं, तो गुटखा तिरंगा का जो प्रयोग करते हैं उनके अंदर में ही, मुंह के अंदर ही इस टाइप का बनने का चांस रहता है ज़्यादातर मरीज को। लेकिन बहुत सारे लोग साधारण रहने वाले हैं, उनको भी ये बीमारी हो जाता है। तो बहुत सारा विटामिन के कमी की वजह से, खान पान उचित नहीं होने की वजह से, कोई किसी प्रकार का जो कोई दवा ऐसा ले लेते हैं जिसका साइड इफेक्ट कुछ, कुछ हुआ है, और बाजारू सामान या फास्ट फूड का ज़्यादा आप प्रयोग करते हैं, तेल मसाले का बहुत ज़्यादा प्रयोग आप करते हैं, तो संभवतः है कि यह बीमारी आपको हो जाए। तो सबसे पहले ये जब बीमारी लग जाए तो लोग बोलते हैं कि आप, हम पूछते हैं कि गुटखा, तिरंगा, ये पान मसाला, जर्दा, ये जो तंबाकू का आप सेवन किए हैं, सब लोग बोलते हैं सर छोड़ दिए हैं। अरे जब बीमारी हो गया है तब छोड़ रहे हैं, तो इसको आप शान से कह रहे हैं, इसे कहने से थोड़े काम चलेगा। लिए हैं तो उसका असर तो रहेगा ही रहेगा, छोड़ने से थोड़े हो जाए छोड़ दिए हैं। छोड़ने से क्या होता है, अब जब बीमारी हो गया तो शुरू से ही नहीं खाए होते तो भला इसके बारे में कुछ सोचा जा सकता था। खैर कोई बात नहीं है, जैसे भी है, भूलवश बड़े बड़े अच्छे अच्छे लोगों से हो जाता है। यदि नशा का लत आपको लग गया है तो उसको अभी तत्काल छोड़ दीजिए। और जीभ में बहुत ज़्यादा रैनुला म्यूकोसिल में यदि दर्द बहुत ज़्यादा रहने लगे तो चिंता की बात है, इसका आपको बायोप्सी टेस्ट भी करा सकते हैं। और ये ये आपको सम, उचित समय पर यदि उपचार नहीं किया गया तो लगभग निश्चित रूप से कैंसर बनने का खतरा रहता है। और आपको जब खाएंगे, अगर जी मुंह के अंदर में किसी भी तरह का रेनुला हो गया है, म्यूकोसील या मासा जिसे कहते हैं, थोड़ा सा लग जाए, कट जाए तो खून आने लगता है, आपको काफ़ी कठिनाई होता है खाना खाने में। तो इस तरह का उपचार संभव है। तो इसमें तेल मसाले का प्रयोग करना बंद कर दें और किसी भी तरह का आपको प्रॉब्लम है, रेनुला म्यूकोसील जीभ के मासा संबंधी या मुंह का घाव बहुत पुराना हो गया है, मुंह बार बार पक रहा है, आपको डर लग रहा है कोई बड़ा बीमारी ना हो जाए, कैंसर ना पकड़ ले, तो उसके पहले आप उपचार करा ले तो बेटर है। यदि कैंसर हो गया तब आप क्या करेंगे? तो पहले ही इस टाइप के बीमारी के फेरे में आपको लग जानी चाहिए सीरियसली, ताकि कैंसर होने से बचाया जा सके या पूर्ण रूपेण आपको हंड्रेड परसेंट ठीक किया जा सके। यदि किसी भी तरह का सलाह और सुझाव आपको लेना है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है, नोट कर लीजिए, nine eight zero one seven five seven five three three, यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर आप राय ले सकते हैं। यदि यह नंबर नहीं लगे तो दूसरा नंबर को भी आप नोट कर सकते हैं, seven zero seven double zero triple three four two, यानी सत्तर सात सौ तीन सौ तैंतीस बयालीस पर आप राय ले सकते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लिखिएगा। बहुत सारे जीभ का आपको मासा तरह तरह का देखने में आता है आपको, तो इसका समाधान हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आज के खास वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।